कोटा, झालावाड़ा के साथ भीलवाड़ा व चित्तौड़गढ़ में भी पेट्रोलियम के भंडार। देश में उत्पादित खनिज तेल में करीब 20 फीसदी उत्पादन राजस्थान से हो रहा है। हालांकि देश में पेट्रोलियम की जितनी खपत है उसका 16 प्रतिशत ही उत्पादित हो रहा है, बाकी तेल आयात करना पड़ता है। इसी बीच अच्छी खबर है कि पेट्रोलियम विभाग ने प्रदेश के ऐसे नए क्षेत्र चिन्हित किए हैं जहां पेट्रोलियम व प्राकृतिक गैस के संबंधित भंडार हैं। पेट्रोलियम विभाग ने वर्ष 2023-24 की सालाना रिपोर्ट में जिक्र किया है कि प्रदेश में चार ऐसे क्षेत्र हैं जहां पेट्रोलियम के संभावित भंडार हैं। इसमें विंध्यन बेसिन में कोटा, झालावाड़ा, बारां व अंशतः बूंदी, चित्तौड़गढ़ व भीलवाड़ा को शामिल किया गया है। यह ऐसे क्षेत्र हैं जहां अन्वेषण कार्य करने पर पेट्रोलियम के भंडार मिल सकते हैं। अब यह एरिया ऐसा है जहां सबसे ज़्यादा खनन होता है। भीलवाड़ा में लेड, जिंक, आयरन और ग्रेनाइट, मार्बल, सैंडस्टोन का खनन हो रहा है। वहीं चित्तौड़गढ़ में लाइमस्टोन के कारण सीमेंट फैक्ट्रियां हैं। अब इन क्षेत्रों में विभाग ने पेट्रोलियम की संभावना जताई है। इनकी जांच के लिए भूकंपीय सर्वे भी करवाया जा रहा है। एक लाख बैरल तक प्रतिदिन खनिज उत्पादन, खनिज तेल का उत्पादन हो सकता है। प्रदेश में लगभग सत्तानवे हज़ार से एक लाख बैरल प्रतिदिन खनिज तेल का उत्पादन हो रहा है। अभी सरकार ने साठ हज़ार वर्ग किलोमीटर एरिया तेल एवं गैस अन्वेषण के लिए चिन्हित किया है। वर्तमान में सोलह पीईएल ब्लॉक राजस्थान में तेल और गैस अन्वेषण के लिए स्वीकृत हैं। अभी ग्यारह पीएमएल में दोहन कार्य चल रहा है। इन चार क्षेत्रों में पेट्रोलियम के भंडार। राजस्थान सेल्फ जैसलमेर बेसिन, जैसलमेर व अंशतः बीकानेर, बाड़मेर सांचौर बेसिन, बाड़मेर व अंशतः जालोर, बीकानेर नागौर बेसिन, विंध्य, कोटा, झालावाड़ा और बारां व अंशतः बूंदी, भीलवाड़, भीलवाड़ा और चित्तौड़गढ़ क्षेत्र।